है लोगो दोस्तों मामस्कार हमारे ट्रेनल में आपका स्वाजत है आज हम आपको एक बहुत अच्छी टिप्स बताने जा रहे हैं जो है कि धन्या के उसको हम लंदे समय तक इस्टोर करके रख सकते तो हमारी धंया खराब नहीं हो आदेखो हम धन्या लाए हैं आपको हम मचना मैं भाणिस था मैं इसमेश्चlles क क्समधित करें ओद सब्सक्राइब में धन्या को मैं में सब्सक्राइब क्रष्टाइब mmप परन दे थी Godsur हटाई, निद्ध मारा और बात इसमें हैं रहती है कि, उसको हम देखेंगे एक एक करके कि कोई पत्ति अगर पीली पड़ी हो या काली पड़ी हो तो उसको हम निकाल के बाहर कर दी नहीं तो वही पत्तियां हमारी सारी धन्या को खराब कर देती हैं अट्यंब कर दोब हमको ज्ञान रखना परेगा कि हम अच्छे से अपनी धन्या को एकदम फ्रस हारी धन्या हों उसी को हमको इस टोर ना है अभ सकार निज कर दिया है अब हमको इसके लिए एक बाल प्यार करना है और वो प्लास्टिक करना चाहिए उसमें हम पेपर से कबर करेंगे पेपर से कबर करके हम उतको से पेपर ऐसे बिछाएंगे कि वल्या बराबर से बढ़ जाए अब उसके बाद हम उसमें देखेंगे कैसे धन्या रखें इससे क्या है हमको वे समय में आता है कि धनिया हमारी अच्छे से इसमें स्टोर हो पाएगे देब्बा में कि नहीं हो पाएगे अब हम रखना चालू कर देते हैं कि तो हम धनियाक पहले एक गुच्छा डालेंगे फिर उसको दाओ सेट करके प्रस करेंगे आप ज़खेंगे और रखने के बाद ठीगे कि हमारी घृंस अच्छे से श्टोर हो रही है कि मह थे एक हो फिर उसको थोला सब करते हूएogen ठीट करेंगे उसके बाद हम धीरे-धीरे करके पूरी धन्या को उसमें डाल देंगे अब डालने के बाद उसके उपर का जो पेपल बचा होगा उसको हम प्रिस करके दबा देंगे प्रेस करके दबाने के बाद फिर हम उसमें एक दूसरा पेपर लगा के अच्छे से प्रेस करके उसको कबर कर देंगे तो धन्या हमारी उससे सुलचित रहेगी और यह टाइट डिब्ब में हिरम को रखना है आपको इतना ध्यान रखना पड़ेगा और इसमें प्लास्टिक क डिब्बा ही ठीक रहता है उसी में आप रख सकते हो लेकिन अगर आपको इस्टील कहाई तो उसको भीयोज कर सकते हो उसलिए कोई दिकत नहीं है अगर मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए शेर करिए अपने दोस्त परिवार के साथ वीडियो देखने के लिए धन् झाल